भारत में आजकल खेलों को काफ़ी बढ़ावा दिया जा रहा है। भारत में आज़ादी के बाद काफ़ी कम प्लेयर थे जिनका प्रदर्शन इतना उच्च कोटि का नहीं था और आजकल भारतीयों ने ओलंपिक में भी परचम फहराया है। एथलेटिक में अभी अभी एक और पहला पदक मिला है जो भाला फेंक में मिला है। इससे पहले हमें ओलंपिक में एथलेटिक की किसी प्रतियोगिता में कुछ पदक नहीं मिले थे और भारत सरकार के निरंतर प्रयासों से ओलंपिक में हमने पहला पदक लिया और भारत सरकार और राजस्थान सरकार निरंतर कोशिश कर रही है कि खिलाड़ियों को प्रोत्साहन मिले, खिलाड़ी आगे आएँ, वो देश के लिए, समाज के लिए और खेलें और ओलंपिक और विश्व प्रतियोगिताओं में पदक जीतें। इसी क्रम में जूनियर एथलेटिक प्रतियोगिता जो भारतीय स्तर भारत लेवल की थी, उसमें खुशबू यादव ने तीन हज़ार मीटर वॉक में गोल्ड मेडल जीता और चेतन जाट ने भाला फेंक में कांस्य पदक जीता। रिजवान मोहम्मद ने तीन हज़ार मीटर वॉक में कांस्य पदक जीता। अब समय आ गया है कि हम खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करें, वो ताकि उनका मनोबल बढ़े और वो देश के लिए, समाज के लिए और भारत के लिए खेलें और भारत का भविष्य उज्जवल हो, ताकि भारतीयों की एक विश्व के खेल मैदान में एक विशेष पहचान हो और हम भारतीय इस बारे में जाने जाएँ कि यहाँ के एथलीट काफ़ी मेहनती तथा काफ़ी समझदार और काफ़ी अग्रसर हैं, ताकि हम लोग भारत की सांस्कृतिक धरोहर तथा विश्व विविधताओं को सबके सामने रख सकें। अब समय आ गया है हम अपने भारतीय खिलाड़ियों का प्रोत्साहन करें, मनोबल बढ़ाएँ। जैसे हम क्रिकेट प्लेयरों को सम्मान देते हैं, क्रिकेट प्लेयर के पीछे पैसे की और हर तरह से सहायता करते हैं, उसी तरह अन्य खेलों के खिलाड़ियों की तरफ़ भी भारतीयों का रुझान बढ़े, ताकि उनको किसी तरह आर्थिक परेशानी का सामना ना करना पड़े और वो सक्षम बने, संबल बने और उनको प्रोत्साहन मिले, ताकि वो देश के लिए आगे आएँ, खेलें और उनसे प्रेरणा लेके नए खिलाड़ी, नए बच्चे आगे खेल में आएँ। इस तरह की भावना हम सभी भारतीयों में होनी चाहिए। यह ज़रूरी नहीं है कि क्रिकेट की तरफ़ ही ध्यान दें, अन्य खेलों की तरफ़ भी हमें उनका प्रोत्साहन बढ़ाना चाहिए। इसके लिए मैं इन छात्रों को जिन्होंने पदक प्राप्त किया उनको धन्यवाद देता हूँ और आशा करता हूँ कि वो भी देश के लिए ओलंपिक में पदक लाएँगे। हमारी शुभकामनाएँ उनके साथ हैं।